ओम नमस्षिवाय दोस्तो सोमवार के दिन शिवलिंग पर चड़ाए यह एक चीज हर मनोकामना होगी पूरी दोस्तो शुरुष्टी के कनकन में महादेव का वास है और महादेव अपने भगतों का हर रूप में कल्यान करते है भगवान शिव ऐसे देवता है जो मात्र लोटे भर जल से ही प्रसन्न हो जाते है भगवान शिव जिस पर महरबान हो जाते है उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी कर देते है भगवान शिव के पुजन के लिए सोमवार का दिन अत्यन्त शुभः होता है सोमवार के दिन बाबा भोलेनात के पुजन का विशेशफल मिलता है इस दिन भगवान भोलेनात काफी प्रसन्न मुद्रा में रहते है शास्त्रों में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए कई उपाय बताए गए है जीने करने से व्यक्ति की सभी मनो कामनाई शिग्र पूर्ण हो जाती है लेकिन दोस्तों भगवान शिव को प्रसन्न करने का सबसे आसान तरीका है भगवान शिव के शिवलिंग का पुजन करना, भगवान शिव के शिवलिंग का पुजन करने से भगवान शिव अति शिघ्र ही अति प्रसन्न हो जाते है, भक्तों के सभी कष्टों को दूर करते है, भक्तों के सभी छाओं को पूरी करते है महादेव, वैसे तो भगवान भो भोलेनात के शिवलिंग का पूजन रोधाना करना चाहिए, लेकिन सोमवार के दिन शिवलिंग का पूजन करने से विशेश पुन्य की प्राप्ति होती है, इससे विशेश फलोंग की प्राप्ति होती है, दोस्तों शिव पूरान में कुछ ऐसी चिदों के बारे में बताया ग और अपने भक्तों को मन चहा वर्दान प्रदान करते हैं, अपने भक्तों की सभी मनोकामनाई पूरी करते हैं, भगवान भोलेनात के शीवलिंग पर अलग-अलग वस्तु चढ़ाने से अलग-अलग मनोकामनाउं की पूर्ती होती है, तो दोस्तो आईए जानते हैं किस मनोका प्रामना के लिए भगवान भोलेनात के शिवलिंग पर कोन सी वस्तु चड़ाए। दोस्तो अगर आपके बनते हुए कारिय बिगड जाते है यानी आपका भाग्य आपका साथ नहीं देता। या आपको समाज में मानसम्मान की प्राप्ती नहीं हो रही। या फिर आपको वो दर्जा नहीं मिल रहा वो मानसम्मान नहीं मिल रहा जिसके आप हगदार है। तो दोस्तो आप सोमवार के दिन भोलेनात के शिवलिंग का चंदन से अभिशेक करे। चंदन से अभिशेक करने के लिए एक लोटा शुद्ध जल ले। उस लोटे में थोड़ा सा दूध मिला और इसके बाद में उसमें थोड़ा सा चंदन मिलाले। अब चंदन मिले हुए जल से आप भगवान शिव के शिवलिंग का अभिशेक करे। ऐसा करने से सोभाग्य में रुद्धी होती है। दूर भाग्य भी भोलेनात की कृपा से सोभाग्य में बदल जाता है। भगवा दोस्तो अगर आपको कोई रोग है और इलाज कराने के बाद भी उसमें फाइदा नहीं हो रहा। या फिर कोई न कोई बिमारी आपको लगातार बनी रहती है। तो आप सोमवार के दिन भगवान भोलेनात के शिवलिंग पर कच्च्या दूद चड़ाए, कच्चे दूद स शिवलिंग का अभिशेक करे। और अभिशेक करते समय भगवान भोलेनात के महामंत्र यानी ओम नमस्षिवाई का जाप करे। इस तरह से भगवान भोलेनात का पुजन करने से आरोग्य की प्राप्ति होती है। रोगन से चुटकारा मिलता है। साथी अकाल मृत्यु का भ तो आप भगवान भोलेनात का इस तरह पुजन अवश्य करे। इस तरह पुजन करने से कुंडली में मवजूद ग्रह दोश भी दूर हो जाती है। और भोलेनात की कुरुपा से धन वैभव और आईश्वरे की प्राप्ति होती है। अगर सोमवार के दिन भगवान भोलेनात को प्रसन्न करना है तो आप कच्चे दूद में थोड़ासा मिश्री और चावल डाल दे और थोड़ासा गंगाजल डाल कर आप शिवलिंग पर चड़ा दे। ऐसा करने से भगवान भोलेनात की कुरुपा से आपको तुरंत ही उसका फल मिलेगा। हर प्रकार की शुभमन कामनाउं की पूर्ती होगी। जो भी मनो कामना आपके मन में है वो बोल के आपको इस तरह से पुजन करना है वो पूरी होगी। और अगर दूद नहीं है तो थोड़ा सा जल लेले तामबे के लोटे में और उसे चड़ा दे। आप उसमें चावल और मिश्री डाल कर चड़ाएंगे तो बहुत अच्छा होगा। इससे आपको विशेश लाब होगा। साथ ही सोमवार के दिन भगवान भोलेनात को प्रसन्न करने के लिए बेल पत्र चड़ाए। इससे भगवान भोलेनात प्रसन्न हो जाते है और सभी मनोकामनाउं की पूर्ती होती है। तो आपको बाबा भोलेनात को सोमवार के दिन बेल पत्र अवश्य ही चड़ाना चाहिए। सोमवार का दिन भगवान भोलेनात को प्रसन्न करने का सबसे अच्छा दिन मना जाता है। इस दिन आप व्रत भी रख सकते है। इस दिन आप भोले नात को लौग और इलाईची भी चड़ा सकते हैं。 नजर दोस्ते बचने के लिए हर प्रकार की समस्या के निवारन के लिए आप लौग इलाईची भी सोमवर के दिन भगवान भोले नात के शीवलिंग पर चड़ा सकते हैं。 खास कर कच्चा दूद जरूर चड़ाए और कच्चे दूद के साथ चावल और मिश्री चड़ाए पुश्प चड़ाए चंदन का लेप लगाए भगवान भोले नात को तो वो अत्यनत शीगर प्रसन्न होते हैं दोस्तो कमेंट में जरूर लिखिएगा हर हर महादेव